सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Master Vaibhav Hire में। सो गाइस, आज के इस वीडियो में देखने वाले हम स्टैंडर्ड टेंथ बोर्ड एग्जाम के लिए, जिसको आप बोलते हो SSC board exam, standard tenth की जो बोर्ड एग्जाम है उसके लिए science and technology part two की question paper with answer sheet के साथ, जो कि आपको मॉडल क्वेश्चन पेपर होके रहने वाली है, यानी कि सिर्फ प्रैक्टिस के लिए दी जाने वाली है। सो गाइस, इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, मैं आपको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि बोर्ड एग्जाम का पेपर कैसे लिखा जाता है उसके बारे में मैं थोड़ा बहुत गाइड करता हूँ। यानी कि इस वीडियो को थोड़ा स्टार्टिंग से शुरू करते हैं, जैसे कि हम पिछली वीडियो में जैसे किया था, हमने डायरेक्टली क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट कर दिया आंसर शीट पे, लेकिन आंसर शीट पे क्या क्या लिखना पड़ता है उसके उस इंस्ट्रक्शन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे सबसे पहले इन फिगर अंकात म्हणजे मतलब आपका यहाँ पर सीट नंबर लिखना होता है, जो भी आपका सीट नंबर होगा, जो भी डी जीरो जो कुछ भी होगा आपका सीट नंबर, वो आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद इन वर्ड्स, यानी कि वर्ड्स में भी आपको लेटर वर्ड्स में भी लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी सिग्नेचर होगी और उसके बाद सुपरवाइजर जो भी होंगे उनकी यहाँ पर सिग्नेचर आएगी। उसके बाद आपका सेंटर नंबर जो भी केंद्र क्रमांक होगा वो यहाँ पर लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको candidate should paste the barcode sticker, आपको एक बारकोड स्टिकर दिया जाएगा, वो आपको यहाँ पर पेस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर होलोक्राफ्ट स्टिकर दिया जाएगा, वो आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो भी आप जस्ट सेकंड में आपको बताता हूँ, यहाँ पर आप जो भी जितने भी आप नीचे यहाँ पर जितने भी आप सप्लीमेंट्स लोगे वो सप्लीमेंट्स आपको यहाँ पर ऐड करके टोटल लिखना है। उसके बाद आपके आंसर की लैंग्वेज ऑफ the answer, यानी कि उत्तर लिखने लेखन की भाषा जो भी होगी वो वहाँ पर लिखनी है। उसके बाद यहाँ पे डेटा आएगा, उसके बाद यहाँ पे पेपर एंड यहाँ पर आएगा आपका सब्जेक्ट, तो आपको सब्जेक्ट भी लिखना है। उसके बाद ये यहाँ पर जो पेपर चेक होगा फर्स्ट एग्जामिनर, उसके बाद मॉडरेटर एंड चीफ मॉडरेटर। जैसे कि बोर्ड एग्जाम का पेपर तीन टीचर चेक करते हैं, तीन बार चेक होता है, आपको भी पता होगा, ठीक है। चलिए तो उस क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। फिर एक बार बोलना चाहूँगा, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर देना, क्योंकि हमारा चैनल आपको बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, आपको इंटरनल इवोल्यूशन के लिए क्या क्या करना पड़ेगा वो भी बता रहा है। साथ ही साथ आपको मॉडल क्वेश्चन पेपर्स के सेट पे सेट दिए जा रहा है, यानी कि तीन सौ से चार सौ क्वेश्चन पेपर्स हमने हमारे चैनल पर अपलोड कर दी गई है। अगर आपने देखी नहीं है तो चैनल पर जाके देख सकते हो। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिस्ट मिल जाएगी, प्ले लिस्ट की लिस्ट लिंक मिल जाएगी। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करते हो तो आपको आप, वहाँ पर आपको सभी के सभी पीडीएफ्स मिल जाएगी, या तो आप हमें पर्सनली मैसेज सेंड कर सकते हो टेलीग्राम पे या तो इंस्टाग्राम पे, वहाँ पर हम आपको लिंक प्रोवाइड करवा देंगे। यानी कि आप अच्छे से अच्छे क्वेश्चन पेपर्स लेकर प्रोवाइड कर सकते हो, यानी कि प्रिपरेशन कर सकते हो, यानी कि मॉडल क्वेश्चन पेपर से आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो देखिए ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी की पार्ट टू की क्वेश्चन पेपर है एंड यहाँ पर ए वन में बोला गया है चूज the correct option, जहाँ पर बोला गया फर्स्ट में vestigial organs dot dot present in a human body is proof of evolution. So यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिए गए। फर्स्ट ऑप्शन में है किडनी, बी ऑप्शन में है लीवर, थर्ड ऑप्शन में आपको नेल्स एंड डी ऑप्शन में आपको अपेंडिक्स। तो ऑप्शन फोर्थ जो है आपका डी वो करेक्ट है, अपेंडिक्स। अब जब बोर्ड एग्जाम का पेपर लिखोगे आप तो आपको यहाँ पर ऐसा नहीं लिखना है जैसे कि इस आंसर शीट पर प्रेजेंट किया गया है। ये सिर्फ कि मुझे वीडियो बनाता था और आपको भी मैं प्रूव कर सकूँ, आपको भी दिखा सकूँ, इसलिए मैंने इस पे इस पेपर पे ऐसा लिखा है। बाकी ये जो लिखा है ना मैंने ए वन ए, इसको आपको इसी तरीके से लिखना है, लेकिन आपको ये क्वेश्चन नहीं लिखना है, डायरेक्टली वन करके उसके सामने आंसर और ऑप्शन नंबर अल्फ़ाबेट लिखना होता है ना, तो अल्फ़ाबेट डायरेक्टली डी लिख देना है, ना कि अपेंडिक्स लिखना है, सिर्फ अल्फ़ाबेट लिखना है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, सेकंड में बोला गया है disaster definitely affect the dot dot of the nation. So first में बोला गया है पीपल, बी में बोला गया है इकोनॉमी, सी में बोला गया है सिक्योरिटी एंड डी में बोला है employment. So option number B जो है वो करेक्ट है, इकोनॉमी। तो इसका आंसर है disaster definitely affect the economy of the nation. उसके बाद थर्ड में चलते हैं, dot dot is the revolutionary event in the biotechnology after cloning. तो आपको फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया ए में ग्रीन रिवोल्यूशन, बी में डीएनए डिस्कवरी, थर्ड में stem cell research and D में ऑल ऑफ this. सो आपका करेक्ट ऑप्शन है सी स्टेम सेल रिसर्च, तो ये आंसर आएगा। उसके बाद फोर्थ में बोला गया है when neutron is the bombarded on atom of uranium 235 is the absorb the neutrons and converts into. So guys A में बोला गया है आइसोटोप, जो कि आपको करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन बाकी के तीन भी मैं रीड कर लेता हूँ, जो कि है पॉल्यूटेंट, उसके बाद सी में है ग्रीन एनर्जी एंड डी में है फॉसिल्स। तो आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। उसके बाद चलते हैं पाँच में जो भी बोला गया है body cavity between the body is a internal organ is called the coelom. Answer directly लिखा गया है, चार ऑप्शंस नहीं लिखे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर पेज अनसफिशिएंट था और इसको ऐसे मॉडल के तौर पे सॉल्व किया गया था, तो इतना ज़्यादा नहीं ध्यान गया। ओके, तो बी में चलते हैं, क्वेश्चन ए, ए वन का बी है, जिसमें बोला गया है सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चंस, यानी कि सब क्वेश्चंस रहते हैं गाइस। फर्स्ट में बोला गया मैच द पियर्स। अब पियर्स मैच करनी है जो कि डायरेक्टली मैच करके दी गई है। ग्रुप ए में है आपको विनेगर, तो उसका एसिडिक, एसिटिक एसिड, उसके बाद है xanthan gum, ice cream and puddings, इस तरीके से। तो यहाँ पर दिया गया है सेकंड में डिफाइन ग्लाइकोलाइसिस, तो ग्लाइकोलाइसिस आपको डिफाइन करना है, तो इसकी डेफिनेशन लिखनी है आपको। Process in which glucose sugar is the partially broken down by cells in enzyme reaction that do not need oxygen. Glycolysis is one method that cells use to produce energy. उसके बाद थर्ड में चलते हैं, name of the following hobbies to reduce stress. तो स्ट्रेस रिड्यूस करने के लिए कौन सी कौन सी हॉबीज़ यानी कि कौन सी कौन से काम करने चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला गया है। तो यहाँ पर टू लिसन टू म्यूजिक यानी कि म्यूजिक सुनना चाहिए, गाने सुनने चाहिए। उसके बाद bird watching and nature trails यानी कि नेचर में, पर्यावरण में आपको बर्ड्स यानी कि पक्षियों को देखना चाहिए। उसके बाद है रीडिंग गुड बुक्स यानी कि अच्छी किताबें पढ़ना। उसके बाद फोर्थ में बोला गया है which are the components of a DNA. So guys इसका आंसर लिखा गया है एडेनाइन यानी कि ए, जी नाइन, उसके बाद है साइटोसाइन एंड उसके बाद थाइम, थाइमाइन, यहाँ पर टी, इस तरीके से आपको लिखना है। And this are the components of DNA, this is the answer of this question. चलिए फिफ्थ की तरफ चलते हैं, find the odd one out. तो आपको प्लेग दिया गया है, उसके बाद लॉक लॉक्स दिया गया है, उसके बाद स्नेक बाइट एंड वीड्स। तो आंसर जो है वो वीड्स यानी कि ऑड वन आउट यानी कि वीड्स जो है वो इन सबसे अलग है। या उसके बाद जाते चलते आगे जहाँ में ए टू में ए बोला गया है give scientific reasons in two. अब साइंटिफिक रीजन देने हैं वो भी आपको किसी आपको तीन दिए गए होते उसमें से आपको दो साइंटिफिक रीज़न यहाँ पर लिखने पड़ते हैं। अब हम दो, दो ही लिखने वाले हैं, तीसरा जो है आप लिखना चाहो तो आप प्रैक्टिस के तौर पर, एक्टिविटी के तौर पर आप खुद लिख सकते हो। अब देखिए फर्स्ट में बोला गया है flower is the structural unit of sexual reproduction in plants, तो इसका आंसर आपको लिखना है। तो फर्स्ट में है यानी कि पॉइंट करके आपको साइंटिफिक रीज़न आपको लिखना पड़ता है, बड़े बड़े क्वेश्चंस पॉइंट करके ही लिखने पड़ेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट में बोला गया आपको Flower pro-, produces male and female gametes. For this purpose, there are essential whorls of androecium and gynoecium. The double fertilization also takes place in flower. Therefore, flower is called the structural unit of sexual reproduction in plants. So इसका साइंटिफिक रीजन हो गया। चलिए सेकंड में चलते हैं। Human beings have a important place in environment. Environment. तो यहाँ पर देखिए आपको पॉइंट करके लिखना पड़ेगा। Man come last on the earth during the evolution of animals, but due to his intelligence, imagination, critical thinking and memory he made a progress in all fields. By virtue of this quality he be, uh, he becomes supreme and does not obey the rule of nature. अब आपको थर्ड में दिया गया है microbial enzyme are used instead of chemicals catalysed in chemical industry. इसका आंसर आप एक्टिविटी के तौर पे आप खुद लिखना चाहो तो खुद लिख सकते हो। एंड आपको ये क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ चाहिए एंड इस आंसर शीट का भी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम का लिंक आपको ऑलरेडी दिया गया है, या आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हो आप आपको लिंक मिल जाएगी, बायो में मिल जाएगी। उसके बाद आप ज्वाइन कर लेना एंड इस पीडीएफ को भी आप हासिल कर लेना। तो चलिए बी में बोला गया है सॉल्व the following सब क्वेश्चन, यानी कि टू का ए टू का बी जो है यहाँ पर दिया गया है। अब देखिए फर्स्ट में बोला गया है complete the following chemical reaction and the anaerobic respiration. यहाँ पर केमिकल रिएक्शन जहाँ पर आपको सी ओ टू पुट करना था and C H two O put करना था, ठीक है। या इस तरीके से आपको इस रिएक्शन को कंप्लीट करना था, इस बॉक्सेस में इस रिएक्शन को फिल करना था। आगे बढ़ते हैं टू में complete the following flow chart showing generation of electrical energy using thermal energy. आपको फ्लो चार्ट कंप्लीट करना था जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। आपको इस फ्लो चार्ट एक I am P question समझ के आप लिख सकते हो। फ्यूल यहाँ पर दिया गया है boiler conservation of water to steam, steam turbine generator, electric energy, steam for a converting steam back to water. अब थर्ड में बोला गया है write a short note, short note on green revolution. Green revolution के ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखनी है। Green revolution was a period that began in nineteen sixties during which agriculture in India was converted into a modern industrial system by the adoption of a technology such as the use of high yielding variety HYV, high yielding variety. Guys आपको इसे high yielding variety का ये शॉर्ट फॉर्म है HYV, तो आपको इसको ध्यान में रखना है। उसके बाद सीड्स में mechanized, mechanized farm tools, irrigation facilities, pesticides and fertilizers. This is the short note, uh, short note on green revolution. आप ऐसा ही लिख सकते हो। फोर्थ में बोला गया है write an account of the multiple fission, write an account of a multiple fission seen in amoeba without suitable, uh, with suitable diagram, यानी कि डायग्राम निकालनी है आपको, ये एक्टिविटी के तौर पे आप खुद कर लीजिएगा। फिफ्थ में बोला गया observe the picture and state can be the outcome. देखिए आपको यहाँ पर एक इमेज दी गई है, एक डायग्राम दी गई है, पिक्चर दी गई है, आप देख सकते हो। एंड वो पिक्चर ऐसी थी कि वो बच्चा जो है वो एक सड़क में बच्चा है या आदमी है, वो यहाँ एक से सड़क में खड़ा रह के सेल्फी खींच रहा है, पीछे से गाड़ी आ रही है, गाड़ी में से ड्राइवर बाहर निकल के, बाहर सर निकल के उसे बता रहा है एंड वो बच्चा सुन नहीं रहा, वो सेल्फी निकालने में बिजी है। तो इसका आउटकम क्या हो सकता है, आपने देखा होगा ये इमेज पहले पिक्चर आपके बुक में देखी होगी, तो आप इससे गाइड में भी देख सकते हो एंड I am P question समझ के ले सकते हो, ठीक है। तो इसका आउटकम ऐसा होने वाला है, the picture a young man is a taking selfie while standing in a busy road, he is no not aware for of the approaching car to this may cause an accident accident ठीक है। तो ए थ्री में बोला गया है solve the following questions any five solve, जो कि आपको पंद्रह मार्क के लिए होता है, तीन मार्क के लिए ईच क्वेश्चन होता है, दिए गए होते हैं आठ, उसमें से आप पाँच आपको सॉल्व करने वाले होते हैं, कौन से भी पाँच आप सॉल्व कर सकते हो। पंद्रह मार्क के लिए टोटल क्वेश्चन होता है, ये क्वेश्चन होता है पूरा, एंड तीन मार्क के लिए एक क्वेश्चन होता है, each question for three marks. अब देखिए आपको दिया गया है observe the given figure of translation and translocation and answer the following questions. अब गाइज आपको ट्रांसलेशन एंड ट्रांसलोकेशन की एक डायग्राम दी गई है, फिगर दी गई है, उसके आपको उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, उसका आंसर देना है। फर्स्ट वाला क्वेश्चन है which is the initial codon, where is it present. तो इसका आंसर है initial codon is the codon that the help in the initial the process of the translation on mRNA. तो सेकंड वाला क्वेश्चन है what are the type of RNA present in inside the ribosome, which triplet codon is present on it. Ribosomal RNA it has the anticodon means the codon opposite to that mRNA. Which which genetic code is present on mRNA that is leaving the nucleus. तो गाइज इसका आंसर है it has the terminate, termination termination code like UAA, UAC and UAG. The DNA must have a sequence of ATT, ATG and ATC. आपको ऐसा आंसर इसका लिखना है, यानी कि ये आईएमपी के तौर के आ भी सकते डायग्राम या पता नहीं, लेकिन बहुत सारे डायग्राम्स होती है, यानी कि दस बारह डायग्राम्स होगी, उसमें से कोई भी आ सकती है। तो सभी की पढ़ाई अगर आप जितने अच्छे से करो ना उतना आपके लिए बेटर होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, what is made by green energy. Green energy मतलब क्या, which energy sources can be called, यानी कि कौन सी ऐसी सोर्सेज है जिसे ग्रीन एनर्जी कहा जाता है। And why give examples, examples भी देने पड़ेंगे। <clears throat> तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर इसका आंसर है green energy is that energy which does not pollute the environment. मतलब ग्रीन एनर्जी एक ऐसी एनर्जी जो इन्वायरमेंट को बिल्कुल भी पॉल्यूट नहीं करती, उसके वो <clears throat> प्रदूषित नहीं करती इन्वायरमेंट को, ठीक है। And is the renewable in nature, यानी कि वो आपको यानी कि वो फायदेमंद होती है नेचर को, यानी कि हमारे पर्यावरण को, निस, निस, निसर्ग को ये जो होती है ये एक फायदेमंद होती है। The energy source as the sunlight, wind, rain, tides etcetera can be called as green energy. देखिए सनलाइट यानी कि सूर्य प्रकाश, wind, rain, tides can be called the green energy. This is this is because this is are readily readily available on the earth, can be naturally replenished and do not even harm to environment much. यानी कि गाइज ये जो होती है नेचर में अपने आप अवेलेबल होती है इस तरीके से। अब देखिए थर्ड में बोला गया है gender of a child determined by the male partner of a couple, explain reason, explain reason whether this statement is true और फॉल्स। ये स्टेटमेंट ट्रू और फॉल्स है ये भी बताना है और इसको एक्सप्लेन करना है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। If an unfertilized egg fuses with the sperm containing X chromosome, then it gives rise to a girl child having two X chromosomes. If and the unfertilized egg fuses with a sperm containing Y chromosomes, then it gives rise to a male child having a one X and one Y chromosomes. तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे दिया गया है draw neat label diagram of chromosomes. अब क्रोमोसोम्स की डायग्राम यहाँ पर आपको लिखने के लिए बोली थी। ये डायग्राम यहाँ पर, अ, थोड़ी सी इनकम्प्लीट है मुझे लगता है, लेकिन आप इंटरनेट पे जाके इसकी पूरी डायग्राम निकाल सकते हो। डायग्राम इसी है लेकिन इसमें कुछ लेबल नहीं है या तो या कुछ तो मिसिंग है ऐसा मुझे लग रहा है। तो आप खुद इसकी डायग्राम आप अच्छे से निकाल सकते हो। यहाँ पर देखते हैं, लेकिन इसको दिखाया गया क्रोमोसोम पी आर्म, उसके बाद सेंट्रो सेंट्रोमर, उसके बाद क्यू आर्म, इस तरीके से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपको फिफ्थ में what is mean by cloning, what are two types of cloning, where they used. Cloning मतलब क्या और क्लोनिंग की टाइप्स कौन से और वह कहाँ पर यूज होते हैं, ऐसा पूछा गया है। तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं। Cloning is the process of the generating a genetically identical copy of a cell or an organism. There are the three different type of, of cloning. Gene cloning, which creates a copies of genes or the segment of DNA. Reproductive cloning, which creates a copies of whole animals. Therapeutic cloning, this creates the, uh, embryonic stem cells. So sixth वाला बोलता है, सिक्स्थ में क्वेश्चन है आपको observe the figure below and answer the following questions. अब आपको, अ, कौन सी फिगर है वो बताता हूँ पहले कि यहाँ पर फिगर थी कि एक जो बच्चा है या तो एक जो आदमी वो ट्रेसली बेचा, बेचारा बैठा है, सर, अ, ऐसे लटका कर, मुंह लटका कर नीचे डाल के ऐसे बैठा है, जैसे आप सैड बोलते हो, सैड, ऐसा सैड बैठा है। तो उसके ऊपर कुछ क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन है what does the picture indicate, picture क्या इंडिकेट कर रहा है। तो मैंने बताया ना कि वो जो बच्चा है वो मेंटल स्ट्रेस में ऐसे दुख में सैडली बैठा है। तो आंसर है person becoming a victim to mental stress that the picture indicate. चलते हैं सेकंड की तरफ। Explain any two causes for this problem. Increasing competition in opportunities for education, employment and business. Loneliness, loneliness, mental stress in children due to reason like a nuclear family and parents staying outdoors for work. Describe any two measures of the eradicate this problem. Maintaining good communication and expre-, expressing our feelings to friends, peers, cousins, teachers and parents, noting them down in a diary, laughing loudly as, uh, laughing loudly so as the relieve stress. अब सेवन्थ में बोला गया आपको complete the following conceptual picture with respect to uses, यानी कि आपको ये जो सैंथन गम की, अ, कहाँ का यूज़ होता है ये डायग्राम आपको कंप्लीट करनी है। सैंथन गम दिया गया है उसकी आपको छः लिखनी थी। पहले मैं हाई क्वालिटी पेपर, उसके बाद चॉकलेट्स पिगमेंट, उसके बाद है फर्टिलाइजर्स, वीडी, अ, वीडिसाइड्स एंड टूथपेस्ट। यह हमने खुद डायग्राम कंप्लीट किया है। आपको सिर्फ यही नाम दिया रहेगा, डायग्राम आपको खुद कंप्लीट करनी पड़ेगी। एंड वे आपको एसी लिखनी पड़ेगी, एसी आपको डायग्राम कंप्लीट करनी पड़ेगी। इसको आप ध्यान से रखना, ध्यान में रखना कि एसी डायग्राम आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी। एट में बोला गया है which are the objective disaster management, तो यहाँ पर है तो four objective of disaster management are. Last वाला क्वेश्चन है। हमें इसमें हमने दो आपको एक्टिविटी की शायद से एक ही एक्टिविटी के तौर पे दी है, छः सात सॉल्व करके दिखाई है, लेकिन आपको क्या करना है वहाँ पे पाँच ही लिखनी है। ज़्यादा बोर्ड एग्जाम के वक्त आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, ज़्यादा समय आपको गंवाना नहीं है, जितना हो सके उतना फास्ट आप इसको कवर करना है, पेपर को कवर करना है, जितना लिख सके उतना लिखना है। अब देखिए कौन से ऑब्जेक्टिव से डिसास्टर मैनेजमेंट की वो दिखते हैं। Encouraging culture of disaster preparedness. उसके बाद institutional sorry institutionalization institutionalization of the disaster management, safety and quick decision making. उसके बाद post disaster medical help and first aid. This is the four, क्या बोला गया है, this is the four disaster management objective of disaster management. तो चलिए आपको ए फोर लास्ट वाला क्वेश्चन है जिसमें आपको एनी वन करना होता है, दो दिए होते हैं उसमें से कोई भी एक करो ऐसा बोला गया होता है। अब solve the following sub questions, read the following paragraph and answer the question given below. अब आपको पैराग्राफ रीड करना होता है, ठीक है। तो मैं आपको जस्ट सेकंड, मुझे थोड़ा वक्त लगेगा अभी यहाँ पर पैराग्राफ फाइंड करने के लिए। हम रुको, मैं आपको पैराग्राफ भी बताने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा पैराग्राफ आपको अब यहाँ पर आया गया है, ठीक है। जस्ट सेकंड मैं आपको रीड भी करके बताऊँगा। यहाँ पे मैं साइड में एक आपका चैप्टर मुझे नहीं मिल रहा, वो चैप्टर अगर मिल जाए तो मैं चैप्टर पे आपको आसानी से बता सकता हूँ कि ये किस चैप्टर पे क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो जस्ट सेकंड, एनिमल क्लासिफिकेशन, तब तक आप क्वेश्चन रीड कर सकते हो जो कि स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पर जस्ट मुझे वो चैप्टर नहीं मिल रहा कि आपको कहाँ पर क्वेश्चन है, क्वेश्चन। सो देखिए गाइस, आपको जो चैप्टर नंबर है आपका एनिमल क्लासिफिकेशन, उसके, उसके ऊपर है आपको <coughs> एक पैराग्राफ एंड उसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। सो सबसे पहले मैं पैराग्राफ को रीड करना चाहूँगा। Locomotion is considered as and the important characteristics of the animals. However animals belonging to the Porifera are said to be a sedentary ever. Every other phylum has the typically locomotory organs, e.g. Nereis crawls and with the help of the parapodia, whereas the earthworm buries in a soil by the state. Spiders have a four pairs of walking legs. Crab has the five while all insects have a three pairs of walking legs. Walking legs. The walking legs are also called the appendages. Starfish most, most with the help of the help of the two feet. Snails, snails and the beetles are use mus muscular foot for the locomotory. Birds flying with their spreads out wings and fish swimming with their fins. Uh, with their fins. Both of the spiders shaped body, shaped body tarping, uh, tarping at the bottom of the ends while the flying swimming such body others uh, other least the resistance during the locomotory. Mammals have the two pairs of the limbs while the animals like a snakes are the limbless. Other animals belonging to the to the class of the snakes are also have a very walk limbs which make the creep on the ground. यानी कि आपको चैप्टर आपका जो है चैप्टर नंबर सिक्स एनिमल क्लासिफिकेशन, उसका जो आपको उसमें से एक पैराग्राफ है लोकोमोशन से लेकर लोकोमोशन इज कंसिडर एज, वहाँ से लेकर क्रीप ऑन द ग्राउंड यहाँ तक वो चैप्टर, यानी कि वहाँ तक आपको ये पैराग्राफ है। चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए। फर्स्ट में बोला गया what are the locomotory organs in phylum Annelida. Annelida have Parapodia state as the locomotory organs. The phylum has the characteristic, which phylum has the characteristics of the jointed appendages? Phylum Arthropoda has the has a characteristics of a jointed appendages which which the locomotory organs of animals belong to phylum Mollusca. Animal belonging to phylum Mollusca have a strong mus muscular foot which is used for a locomotion. Which class of animals show weak legs? Class class Reptilia belonging to the subphylum vertebrate. So देखिए यहाँ पर आपको एक ही करना तो एक किया फिर एक दिया गया है शो वीक लेग्स। देखो पांचवा क्वेश्चन है, यानी पाँच मार्क के लिए ना तो पांच क्वेश्चन तो देना बनता है। पांचवा आपको in which class of animals the fore limbs are the modified. Class class Aves belonging to sub phylum vertebrate the wings which are modified fore limbs. तो ये यहाँ पर आपको सेकंड वाला बोला गया था, जैसे कि और था ना, यानी कि दो करो तो उसमें सेकंड वाला है which project will you run in relation to environmental conservation and how. अब देखिए इसका आंसर तो बहुत बड़ा है, एक से डेढ़ पेज आप यहाँ पर लिख सकते हो, लेकिन आपको शॉर्टली एक लिखा गया है, आप बड़ा लिखना चाहो तो लिख सकते हो। आपको शॉर्टली बोला गया project on collection of plastic wastage, waste waste of our recycling, conservation of biodiversity, tree plantation program etcetera can be carried out for environmental conservation. So guys यहाँ यहीं पर ये क्वेश्चन पेपर जो है ना आपकी science and technology part two की यहीं पर खत्म होती है। इससे पहली वाली वीडियो में हम साइंस पार्ट वन की भी मॉडल क्वेश्चन पेपर कर चुके हैं, वो भी आंसर शीट के साथ बिल्कुल इसी तरीके से हमने वीडियो बनाई है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको गाइड किया है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको एक्सप्लेन करके इस उस वीडियो को भी बनाया गया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप जा सकते हो डिस्क्रिप्शन में, उस पर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आपको जितनी चाहे उतनी question papers, unlimited question papers practice के लिए, जो कि आप सॉल्व करते करते थक जाओगे, इतनी सारी क्वेश्चन पेपर्स आपको वहाँ पर दी गई है हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वो भी पीडीएफ भी मिलेगा, उसके बाद लिंक भी मिलेगी। और चैनल पे जाते हो तो भी आपका फायदा ही होने वाला है चैनल को, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको 300 से ज़्यादा वीडियो, जितनी हो सके उतनी वीडियोस हमने अवेलेबल करवा के दी है। लगभग 400 से 500 वीडियोस को हमने क्वेश्चन पेपर्स के सेट्स को हमने अपलोड किया है, वहाँ पर जाओ एंड चेक करो, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। एंड आपके उतने जितने हो सके उतने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना, क्योंकि हमारे YouTube channel Maharashtra state board के एजुकेशन के लिए बहुत यूजफुल होने वाला है फ्यूचर में भी और अभी भी, भी। क्योंकि देखिए कि बात जो हो रही है कि स्टूडेंट को क्वेश्चन बैंक तो इस साल नहीं मिला है, लेकिन वो जो क्वेश्चन पेपर यूट्यूब से मिलती है वो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि नहीं ये प्रैक्टिस के लिए पास्ट ईयर्स की है, वो भी चाहिए। तो सभी पास्ट ईयर्स की आपको 2018, 2017, 2019 और 20 की भी क्वेश्चन पेपर्स आपको वहाँ पे मिलती है। इक्कीस बाईस, इक्कीस में तो नहीं होती, लेकिन 22 की भी क्वेश्चन पेपर्स आपको वहाँ पर मिलती है। तो जाइए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। उसके साथ साथ अगर आप हमें कहीं पर भी इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करते हो तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा एंड वहाँ पर आपको इसकी लिंक भी मिल जाएगी। तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना आपके फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करो, उनको भी बोलो कि शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके। उसके बाद science and technology part one की अगर आप देखना चाहो तो उसकी भी आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी वीडियो, चैनल पे मिल जाएगी वीडियो, चैनल पे नहीं तो लिंक भी मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको तो सिर्फ बोलने वाली यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करो एंड आपके फ्रेंड्स के साथ जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करो। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, अगली वाली वीडियो में।